Hello students, welcome to my YouTube channel Sushma Raj Gupta. हम लोग कर रहे हैं Commercial Law. Commercial Law में हम लोग आज नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, that is Indemnity And Guarantee. चलिए शुरू करते हैं। Contract of indemnity. Contract of indemnity होता क्या? सबसे पहले इंडेमनिटी का मतलब है प्रोटेक्शन अगेंस्ट लॉस। किसी एक पर्सन को लॉस के अगेंस्ट प्रोटेक्ट करना, that is indemnity. अब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी क्या है? It means recompensate any loss which one has incurred. ठीक है, तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं इंश्योरेंस की। ठीक है, जो इंश्योरेंस कंपनी है वो जो पॉलिसी होल्डर्स हैं उनको क्या कॉन्ट्रैक्ट देती है, क्या अश्योर करती है कि अगर आपको किसी तरह की लॉस हुई तो हम उसे कंपनसेट करेंगे। तो इंश्योरेंस कंपनी के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट होता है that is contract of indemnity, जिसमें क्या किया जाता है कि वो कहते हैं कि अगर आपको किसी तरह की लॉस होती है तो हम उस लॉस को पूरा करेंगे। उसके बदले आप लोग क्या करते हो, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग उसके बदले प्रीमियम पे करते हैं। हमारा कंसिडरेशन क्या हो गया, प्रीमियम, जिसके बदले इंश्योरेंस कंपनी अश्योर करती है कि अगर आपको किसी तरह की लॉस हुई तो हम कंपनसेट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे दो पार्टीज होती हैं। ठीक है, पहली पार्टी वो जो कि प्रॉमिस करती है इंडेमनीफाई करने का। पहली पार्टी कौन है जो प्रॉमिस करती है, प्रॉमिस टू इंडेमनीफाई, कि अगर आपको लॉस हुई तो मैं लॉस पूरी करूंगी। ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं, party to indemnify is known as indemnifier. Indemnifier. ठीक है, जिसकी लॉस को पूरा किया जाता है, whose in whose favour contract is made, तो वो क्या हो गया, इंडेमनिटी होल्डर। ठीक है जी, पॉइंट क्लियर है। तो यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी क्या होगी, इंडेमनीफायर। जिस पर्सन ने प्रीमियम पे किया, जिसकी लॉस को कंपनसेट करना है, दैट इज इंडेमनिटी होल्डर। ठीक है जी, इंडेमनीफाई होल्डर, इंडेमनिटी होल्डर नहीं है, इंडेमनीफाई होल्डर। पॉइंट क्लियर है। तो इसके लिए जैसे हम वैसे कॉन्ट्रैक्ट करते हैं उसमें कुछ इसेंशियल्स होती हैं, उसी तरह से कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी में भी जो इसेंशियल्स है कॉन्ट्रैक्ट की वो पूरी होनी ज़रूरी है।
पॉइंट क्लियर? तो अगर एक्स वाई से कहता है, क्या कहता है, तू जेड के घर को आग लगा दे, ठीक है, मैं तुझे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ दूंगा, या अगर उसकी वजह से तुझे कोई लॉस हुई तो वो लॉस मैं कंपनसेट करूंगा। अब किसी की लॉस को कंपनसेट करने का जो कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी है, पर यहाँ पे जो उसका ऑब्जेक्ट है दैट इज इलीगल। अगर ऑब्जेक्ट इलीगल है तो कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा, वॉइड होगा, तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी भी वॉइड माना जाएगा। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे essentials of a valid contract भी होनी ज़रूरी है, अगर नहीं होती हैं तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होगा। पॉइंट क्लियर है? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी, जब हम किसी की लॉस को कंपनसेट करने का कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो उसे कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी कहा जाता है। जिसकी लॉस को कंपनसेट करना है वो इंडेमनीफाई होल्डर है, जिसने करना है वो इंडेमनीफायर है। तो इंश्योरेंस कंपनी के साथ जो हम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी है, जिसमें इंश्योरेंस कंपनी हमें प्रॉमिस करती है कि किसी भी तरह की लॉस हुई तो वो उस लॉस को पूरा करेंगे। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी में भी बाकी कॉन्ट्रैक्ट्स की तरह इसेंशियल्स जो है, रिक्वायरमेंट कंडीशंस है, वो पूरी होनी ज़रूरी हैं। कंडीशंस कैसे हैं? जैसे एक्स वाई से कह रहा है कि तू जेड के हाउस को आग लगा दे, अगर किसी तरह की लॉस हुई तो मैं कंपनसेट करूंगा। यहाँ पे एक्स वाई की लॉस को कंपनसेट की बात कर रहा है तो हम कहेंगे कि there is a contract of indemnity, but उसका जो ऑब्जेक्ट है that is not legal, illegal object है। इलीगल ऑब्जेक्ट है तो इन दोनों के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, वो क्या होगा, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट माना जाएगा। कहने का मतलब ये है कि जो भी इनकी आ, मतलब कि जो भी टर्म्स है, टर्म्स जो हैं वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट वाली होनी चाहिए। पॉइंट क्लियर है। अब वाई एक्स के कहने पे वाई ने जेड के घर को आग लगा दी, उसके बाद उसको फिफ्टी थाउजेंड का जो है फाइन हो गया। अब वाई एक्स के पास आता है कि आपने कहा था कि मैं फिफ्टी थाउजेंड पे करूंगा, अब करिए, तो क्या एक्स पे करेगा? नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि इन दोनों के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है that is not a valid contract. Next हमारा पॉइंट है राइट्स ऑफ इंडेमनिटी होल्डर। ठीक है, अंडर सेक्शन 125 इंडेमनिटी होल्डर के राइट्स बताए गए हैं। तो इंडेमनिटी होल्डर के पास क्या राइट्स हैं? पहला राइट है कि जब भी उसे किसी तरह की लॉस होती है तो वो इंडेमनीफाई से वो सारे डैमेजेस क्लेम करेगा जो उसको पे करने पड़े। उस लॉस के दौरान अगर उसे किसी तरह के डैमेजेस पे करने पड़ते हैं तो वो इंडेमनीफायर से क्लेम करेगा।
सेकंड, अगर वहाँ पे कोई केस चलता है, केस के दौरान उसको कोई कॉस्ट पे करनी पड़ती है तो वो कॉस्ट भी वो इंडेमनीफायर से क्लेम कर सकता है। या अगर उसके अगेंस्ट कोई केस चलता है, केस के दौरान कॉम्प्रोमाइज़ होता है, उस कॉम्प्रोमाइज़ में भी उसे कुछ पे करना पड़ रहा है तो ही can claim from the indemnifier. Point clear है? तो इसी तरह से इंडेमनीफायर के भी कुछ राइट्स होंगे। इंडेमनीफायर वो जो किसी की लॉस को कंपनसेट कर रहा है। अब इसके जो राइट्स हैं वो सेम वैसे ही हैं जो श्योरिटी के राइट्स हैं। हम लोग श्योरिटी के राइट्स कर रहे हैं इसी video में, ठीक है, आगे तो जो श्योरिटी के राइट्स हैं वही इंडेमनीफायर के भी राइट्स हैं। तो आपको इंडेमनिटी का, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी का लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आएगा। आपने दोनों का मीनिंग बताना है, टर्म्स बतानी है और दोनों के राइट्स को क्लियर करना है, ठीक है जी। इसी चैप्टर का सेकंड पार्ट है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी। अब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी क्या है? पहले तो ये 126 सेक्शन के अंदर आता है, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी का मतलब है it is a contract to perform the promise और to discharge the liability of a third person in case of his default. इसमें है कि अगर कोई ए और बी के बीच में ये एग्रीमेंट है, ए ने पे करने पैसे किसको, बी को, बी ने पैसे रिसीव करने हैं, मनी रिसीव करनी है, ठीक है जी। सी कहता है कि अगर ए ने परफॉर्म ना किया तो मैं आपको पेमेंट करूंगा। तो यहाँ पे सी क्या कर रहा है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी कर रहा है। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी क्या है, जिसमें एक पार्टी ये गारंटी देती है कि अगर इसने पेमेंट ना की तो मैं पे करूंगा। तो यहाँ पे डेटर कौन है, जिसने पैसे देने हैं। यहाँ पे ए क्या हो गया, प्रिंसिपल डेटर। जिसने पैसे लेने हैं वो क्या हो गया, क्रेडिटर। अब इन दोनों के बीच में गारंटी का काम कर रहा है सी, तो सी क्या हो गया, श्योरिटी। श्योरिटी वो पर्सन जो कि गारंटी देता है, ठीक है। तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी में दो पार्टीज थी, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में तीन पार्टीज हैं। क्रेडिटर जिसने पैसे लेने हैं, डेटर जिसने पैसे देने हैं, और एक पर्सन वो जिसने गारंटी दी है। Person who gives the guarantee surety, a person on whose guarantee surety is known as principal debtor. Uh, person who gives guarantee on whose behalf guarantee is given is called principal debtor. Person to whom guarantee is given, जिसको गारंटी दी जाती है उसे क्रेडिटर कहा जाता है। पॉइंट क्लियर है? तो एग्जाम्पल मैं आपको दे ही चुकी हूँ कि ए ने गुड्स डिलीवर करनी है, ठीक है जी, बी ने उसकी पेमेंट करनी है। अब सी गारंटी देता है कि अगर ए गुड्स डिलीवर नहीं करता तो उसके बिहाफ पे मैं गुड्स डिलीवर करूँगा। तो ये हो गया कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी, जिसमें तीन पार्टीज होती हैं और इसकी परफॉर्मेंस की गारंटी कौन ले रहा है, सी ले रहा है। तो यहाँ पे सी क्या हो गया, श्योरिटी हो गया। क्लियर है? तो अब आ गया essentials of a valid guarantee. Guarantee की सबसे पहले इसेंशियल ये है कि एग्जिस्टेंस ऑफ प्रिंसिपल डेट, कि प्रिंसिपल डेट का एग्जिस्टेंस में होना ज़रूरी है जिसकी गारंटी श्योरिटी ले रहा है। अगर डेट एग्जिस्टेंस में नहीं होगा तो श्योरिटी किस चीज़ की गारंटी लेगा, पहला पॉइंट। ठीक है जी। दूसरा पॉइंट ये है कि जिस डेट के लिए जो जैसे ए ने बी को पैसे देने हैं वो ऑलरेडी टाइम पीरियड है। टाइम पीरियड का मतलब काफ़ी पुराना डेट है। अब क्योंकि वो ऑलरेडी टाइम पीरियड है तो बी सी के पास आके कहता है कि ए तो पे नहीं कर रहा, आप पे कर दो, तो यहाँ पे सी उस डेट की पेमेंट नहीं करेगा because that is time period. Time period debt के लिए श्योरिटी लाइबल नहीं है। पॉइंट क्लियर है। इसके अलावा इसके अलावा पॉइंट ये है कि अगर किसी ने यहाँ पे ए माइनर है, ए ने बी को पेमेंट करनी है, अब बी ए को तो इन्फोर्स नहीं कर सकता और सी उसका गारंटी है, सी उसका श्योरिटी है, सी ने गारंटी दी है। अब बी ए से तो पैसे नहीं मांग सकता बट बी श्योरिटी से पैसे मांग सकता है। तो कहने का मतलब ये है श्योरिटी ये कह के नहीं बच सकता कि जी ए जो है माइनर है, ए के साथ किया हुआ कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है। यहाँ पे सी जो है लाइबल होगा। ठीक है, अगर किसी डायरेक्टर ने कंपनी के लोन की गारंटी दी है, ठीक है, अगर किसी डायरेक्टर ने बैंक को गारंटी दी है कि कंपनी अमाउंट पे नहीं करेगी तो वो खुद पे करेगा। यहाँ पे वो जो लोन लिया उसने अल्ट्रा वायर्स है, अल्ट्रा वायर्स का मतलब पावर है नहीं थी, उसने जो है बिना पावर के पाँच लाख रुपए का लोन ले लिया, तो क्योंकि कंपनी तो इसके लिए लाइबल नहीं होगी पर डायरेक्टर जो है पर्सनली लाइबल होगा। अल्ट्रा वायर्स कॉन्ट्रैक्ट के लिए कंपनी लाइबल नहीं होती। अब क्योंकि डायरेक्टर ने गारंटी दी है तो डायरेक्टर जो है वो बैंक को लाइबल होगा। सेकंड पॉइंट है benefit to principal debtor is sufficient consideration.
अब गारंटी के लिए कुछ कंसिडरेशन होना चाहिए। अब सी ने अगर गारंटी ली है तो सी को कुछ तो कंसिडरेशन मिलना चाहिए ना। सी कहता है कि अगर ए पे नहीं करेगा मैं पे करूंगा, तो यहाँ पे उसको मिल क्या रहा है in consideration, what what is he is getting. तो वो कहता है कि इसके लिए ज़रूरी नहीं कि उसको कंसिडरेशन मनी में मिले। अब अगर ए ने पेमेंट करनी है, बी ने गुड्स बी ने गुड्स डिलीवर करनी है, तो यहाँ पे बी का गुड्स डिलीवर करना ही सी के लिए कंसिडरेशन है। तो श्योरिटी को कुछ ना कुछ कंसिडरेशन मिलना चाहिए। तो कंसिडरेशन क्या मिल रहा है कि बी जो है ए को गुड्स डिलीवर कर रहा है, तो benefit to principal debtor is the sufficient consideration for the surety. ठीक है जी। तो नेक्स्ट है consent of surety not obtained by misrepresentation और कंसीलमेंट। जब आप श्योरिटी की कंसेंट ले रहे हो तो श्योरिटी की कंसेंट लेते वक्त आपने आ, कुछ भी मिस रिप्रेजेंट नहीं करना या कुछ भी कंसील नहीं करना। मिस रिप्रेजेंटेशन का मतलब है जो मटेरियल फैक्ट्स हैं वो छिपा के रखना, कंसीलमेंट का मतलब चुप रहना। ठीक है जी। तो केस क्या है, डी को बुलाया गया कि इस सर्वेंट की आप फिडिलिटी की गारंटी लो। ठीक है। अब जो एम्प्लॉयर था जिसने डी को बुलाया था वो ऑलरेडी उस सर्वेंट को निकाल चुका है, डिसमिस कर चुका है। अब एम्प्लॉयर को तो पता है कि वो जो है फिर ईमानदार नहीं है, डी को इस बात का पता नहीं है, एम्प्लॉयर ने इसको कुछ नहीं बताया। ठीक है। अब डी ने तो गारंटी दे दी, बाद में पता चला वो जो सर्वेंट था उसने फिर क्या किया, एम्बेजलमेंट की है। अब जब उसने एम्बेजलमेंट की है तो फिर क्या हुआ, डी को बुलाया गया, हाँ जी जो सर्वेंट है उसने एम्बेजलमेंट किया, आप उसकी पेमेंट करो। तो क्या डी लाइबल होगा? नहीं, डी लाइबल नहीं होगा। क्यों नहीं लाइबल होगा भी? क्योंकि उससे क्या किया गया, कंसील किया गया। किसको? मटेरियल फैक्ट्स को कंसील किया गया। पॉइंट क्लियर है। तो थर्ड पॉइंट आ गया कि when co surety does not join. ठीक है, अगर ये कहा गया है कि जब तक को श्योरिटी ज्वाइन नहीं करेगा तब तक वो लाइबल नहीं होगा, तो उस केस में जो है श्योरिटी लाइबल नहीं होगा। ए और बी के बीच में एग्रीमेंट हुआ है, सी ने गारंटी दी है, सी कहता है अगर डी मेरे साथ गारंटी देगा तब मैं लाइबल हूँगा। अब जब तक डी उसको ज्वाइन नहीं करता तो सी भी लाइबल नहीं होगा। और एक बात और है कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी रिटर्न भी हो सकता है, ऑरल भी हो सकता है। इंग्लैंड में ये रिटर्न में होता है, बट इंडिया में रिटर्न भी हो सकता है और ऑरल भी हो सकता है।
हाँ जी, essentials of a valid contract of guarantee हो चुका है। अब contract of indemnity, contract of guarantee में डिफरेंस क्या है? पहला डिफरेंस यही है कि जब वहाँ पे इंडेमनीफायर की जो लाइबिलिटी है वो प्राइमरी है, बट श्योरिटी की लाइबिलिटी सेकेंडरी है। कहने का मतलब ये है कि पहले जो क्रेडिटर है वो डेटर से पैसे मांगेगा, अगर डेटर पे नहीं करेगा then surety से मांगा जाएगा, तो श्योरिटी की जो लाइबिलिटी है वो सेकेंडरी है। पर यहाँ पे इंडेमनीफायर की लाइबिलिटी क्या होगी? प्राइमरी होगी। अब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी में दो पार्टीज हैं और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में तीन पार्टीज हैं, ठीक है। देन आ गया कि लाइबिलिटी स्टार्ट्स, जब कोई कंटीजेंसी अराइज होती है तो ही इंडेमनीफायर की लाइबिलिटी अराइज होती है। बट यहाँ पे जो डेट होता है वो ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में है, मतलब यहाँ पे किसी कंटीजेंसी की बात नहीं है। यहाँ पे कंटीजेंसी होगी तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी अराइज होगा, ठीक है जी। इसमें जो लॉस को रीइम्बर्स किया जाता है, इसमें एक तरह की सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाती है कि अगर प्रिंसिपल डेटर पे नहीं करेगा then surety पे करेगा, ठीक है जी। इसमें सिर्फ एक ही कॉन्ट्रैक्ट होता है इंडेमनीफायर और इंडेमनिटी होल्डर के बीच में। इसमें तीन कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, पहला डेटर और क्रेडिटर के बीच में, फिर डेटर और श्योरिटी के बीच में, फिर श्योरिटी और क्रेडिटर के बीच में, ठीक है। इंडेमनिटी के केस में सभी पार्टीज कॉम्पिटेंट होनी चाहिए, अगर वो कॉम्पिटेंट नहीं है तो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। बट यहाँ पे जो है माइनर अगर डेटर है तो भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा। जैसे ए ने बी को पैसे देने हैं, ए माइनर है और सी उसका गारंटर है, सी क्या है? श्योरिटी है। अब ए माइनर है तो बी ए को स्यू नहीं कर सकता, पर सी जो है वो लाइबल होगा। कहने का मतलब ये है कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में माइनर, एक पार्टी माइनर हो सकती है, ठीक है, पर जो डेट है वो सही होना चाहिए, ठीक है जी। तो फाइव मार्क्स का आपका क्वेश्चन बन गया, what is the difference between contract of indemnity and contract of guarantee. Kinds of guarantee हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, जिसमें हम करेंगे first absolute and conditional guarantee. Absolute guarantee वो होती है जिसमें अगर प्रिंसिपल डेटर पेमेंट नहीं करता तो इमीडिएट श्योरिटी उसकी पेमेंट करेगा, तो उसे कहते हैं एब्सोल्यूट गारंटी। पर जो कंडीशनल गारंटी है वो गारंटी है जिसमें श्योरिटी ने कोई कंडीशन लगाई होती है कि अगर प्रिंसिपल डेटर ने पे नहीं किया तो आप पहले ऐसे ही मुझे आ, मतलब कि डेटर मुझे लिख के देगा या किसी भी तरह की वो कंडीशन लगाई है, कंडीशन पूरी होने पे श्योरिटी लाइबल होगा, तो उसे कंडीशनल गारंटी कहते हैं। जिसमें श्योरिटी बिना किसी कंडीशन के गारंटी देता है वो एब्सोल्यूट होगी, जिसमें वो कंडीशन रख के गारंटी दे रहा है वो कंडीशनल गारंटी होगी, ठीक है जी। देन आती रेट्रोस्पेक्टिव गारंटी।
सेकंड क्या आ गई? Retrospective and prospective guarantee. अगर कोई गारंटी एग्जिस्टिंग डेट के लिए दी जाती है, जो डेट ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में है, उसे रेट्रोस्पेक्टिव गारंटी कहते हैं। जो गारंटी फ्यूचर डेट के लिए दी जाती है उसे हम प्रोस्पेक्टिव गारंटी कहते हैं। पॉइंट क्लियर? जो ऑलरेडी, ठीक है जी। एक आ गई जनरल गारंटी, then आ गई स्पेसिफिक गारंटी, ठीक है। तो वो guarantee acceptance by the public, जिसे पब्लिक ने एक्सेप्ट किया है वो जनरल गारंटी आ गई, ठीक है। जिसे एक्सेप्ट किया किसी एक पर्टिकुलर पर्सन ने, वो आ गई स्पेशल गारंटी, ठीक। पॉइंट क्लियर है। Which is accepted by general public, that is the general guarantee, which is by the particular person, that is known as special guarantee. Then आ गई लिमिटेड गारंटी, अनलिमिटेड गारंटी, ठीक है। लिमिटेड गारंटी आ गई जो किसी एक सिंगल ट्रांजैक्शन के लिए होती है, उसे हम कहते हैं लिमिटेड गारंटी। और जो होती है मतलब कि अनलिमिटेड ट्रांजैक्शंस के लिए होती है, उसे हम कहते हैं अनलिमिटेड गारंटी। वो ट्रांजैक्शंस के लिए भी हो सकती है, अनलिमिटेड टाइम के लिए भी हो सकती है, अनलिमिटेड अमाउंट के लिए भी। अनलिमिटेड जो है वो किसी भी पर्पस से हो सकता है। कॉन्टिन्यूइंग गारंटी आ गई जो सीरीज ऑफ ट्रांजैक्शंस के लिए होती है, उसे हम कॉन्टिन्यूइंग गारंटी कहते हैं। सीरीज ऑफ ट्रांजैक्शंस के लिए होती है, ठीक है। ये एक सिंगल ट्रांजैक्शन तक सीमित नहीं होती और ये अनलिमिटेड ट्रांजैक्शंस के लिए होती है, ठीक है जी। तो इसमें क्या पॉइंट आता है, जैसे किसी एक पर्सन ने बैंक के कैशियर की गारंटी ली है कि मैं इसकी गारंटी लेता हूँ, अगर ये किसी भी तरह की मिसअप्रोप्रिएशन करेगा तो मैं लायबल हूँगा। तो यहाँ पे जो गारंटी है वो कॉन्टिन्यूइंग गारंटी है, कॉन्टिन्यूइंग गारंटी है। जितनी देर वो पर्सन सर्विस में रहेगा उतनी देर की गारंटी, श्योरिटी की उतनी देर की गारंटी बनती है। पॉइंट क्लियर। तो यहाँ पे एक और एग्जाम्पल है। इस एग्जाम्पल में ए गारंटी बी कि वो कहता है कि आप फाइव सैक्स, ठीक है, ऑफ फ्लोर जो है उसको सेंड कर दो सी को। बी ने फाइव सैक्स ऑफ फ्लोर उसको सेंड कर दिए, कर दिए। अब सी ने उसकी पेमेंट के कर दी, ए ने उसकी गारंटी ली थी। फिर उसने फिर फोर जो है सैक्स ऑफ फ्लोर, ठीक है, फिर सेंड कर दिए, बैग्स कह लो सैक्स कह दो, ठीक है। अब हुआ क्या कि जब उसने फिर दोबारा ट्रांजैक्शन की तो सी ने पेमेंट नहीं की, नहीं की तो क्या ए लायबल है? नहीं जी, ए ने तो सिर्फ फाइव पहली जो है उसकी गारंटी ली थी, it was not a continuing guarantee. Point clear है। कॉन्टिन्यूइंग गारंटी वो है जो कि नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस के लिए, जैसे किसी बैंक के कैशियर की आप गारंटी ले रहे हो for his life time of the services, तो वो कॉन्टिन्यूइंग गारंटी है। तो क्या कॉन्टिन्यू गारंटी वापस ली जा सकती है? ये तो नहीं कि एक बार आपने गारंटी दे दी फिर उसको वापस ही नहीं ले सकते। श्योरिटी जो है अपनी कंटिन्यू गारंटी को वापस ले सकता है। पहला पॉइंट है कि वो नोटिस दे के वापस ले सकता है। श्योरिटी जब मर्जी नोटिस दे के अपनी गारंटी को रिवोक कर सकता है। जब उसने नोटिस दे दिया, नोटिस देने के बाद की जो ट्रांजैक्शंस हैं उसके लिए वो लायबल नहीं होगा, उसके बाद की ट्रांजैक्शंस के लिए वो लायबल नहीं होगा। वो सिर्फ उन्हीं ट्रांजैक्शंस के लिए लायबल होगा जो उसकी श्योरिटी के दौरान की गई हैं। जैसे ए ने पूरे साल की गारंटी प्रोवाइड की है, ठीक है जी, बी को, कि जितने भी बिल्स डिस्काउंट होंगे उसके लिए मैं लायबल हूँगा फाइव थाउजेंड तक। अब हुआ क्या कि आफ्टर थ्री मंथ्स किसी वजह से ए ने अपनी गारंटी वापस ले ली, तब तक सिर्फ टू थाउजेंड के बिल्स ही डिस्काउंट हुए थे। तो यहाँ पे जो ए है, श्योरिटी है, वो फाइव थाउजेंड के लिए लायबल नहीं होगा, पर जितने बिल उसकी ड्यूरेशन पे डिस्काउंट हुए उतने के लिए वो लायबल होगा। ठीक है जी। By the death of the surety. Second point है कि कंटिन्यू गारंटी, जब श्योरिटी की डेथ हो जाएगी तो वो गारंटी भी रिवोक हो जाएगी। रिवोक होना मतलब ख़त्म होना, वापस होना, ठीक है। या वेरिएशन इन द कॉन्ट्रैक्ट, अगर ए और बी में कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, यहाँ पे श्योरिटी जो है सी है, अब इन दोनों ने आपस में कोई वेरिएशन कर दी, कॉन्ट्रैक्ट में चेंजेस कर दी, अब सी को बताया नहीं है, तो सी जो है वो डिस्चार्ज हो जाएगा, ठीक है। क्रेडिटर्स एक्ट ऑफ ओमिशन, अब बी ने गुड्स सप्लाई करनी थी तो ए ने जो है उसके बदले में क्या करना था, पेमेंट करनी थी। अब ए बी ने गुड्स सप्लाई नहीं की, अब बी की गलती है, क्रेडिटर की गलती है, जिसकी वजह से ए पे नहीं कर रहा। जब ए नहीं पे कर रहा तो सी क्यों पे करेगा भी, ठीक है ना। तो ए क्यों नहीं पे कर रहा, क्योंकि बी ने गुड्स, एक्ट ऑफ ओमिशन, गलती किसकी है, क्रेडिटर की है, यहाँ पे डेटर की गलती नहीं है, तो सी जो है लाइबल नहीं होगा, ठीक है। नोवेशन, नोवेशन होता है नया कॉन्ट्रैक्ट करना, हमने लास्ट video में भी किया था। अब दो पार्टीज हैं, अगर वो कॉन्ट्रैक्ट में ही चेंज कर देती हैं, नोवेशन, अल्ट्रेशन होता है कोई एक टर्म चेंज करनी, नोवेशन होता है नया ही कॉन्ट्रैक्ट बना लेना। अब दोनों पार्टीज ने पुराना कॉन्ट्रैक्ट खत्म करके नया कॉन्ट्रैक्ट बना लिया, तो उस केस में जो श्योरिटी है वो डिस्चार्ज हो जाएगा, ठीक है जी। व्हेन क्रेडिटर लूज सिक्योरिटी, अब ए ने पैसे देने हैं, बी ने पैसे लेने हैं, बी के पास किसी तरह की सिक्योरिटी पड़ी है। अब सी जो है श्योरिटी है, ये श्योरिटी है, ये सिक्योरिटी पड़ी थी। अब सिक्योरिटी दे के, ठीक है ना, इसके अगर ए पे नहीं करता तो वो सिक्योरिटी अपने पास रखेगा। ए ने पेमेंट भी नहीं की और बी ने सिक्योरिटी भी वापस कर दी। अब सी से आके कह रहा है कि मुझे पे करो, अब सी क्यों पे करेगा अभी? समझ के ए ने पे, पेमेंट करनी है, ए की सिक्योरिटी बी के पास पड़ी है, ए ने वहाँ पे अपनी कोई, आप ले लो कोई भी एग्जांपल ले लो, यहाँ पे ज्वेलरी जो है बी के पास गिरवी रखी हुई है, ठीक है ना। अब बी अगर ए पेमेंट नहीं करता तो बी ज्वेलरी रख लेगा। अब ए ने पेमेंट भी नहीं की और बी ने उसकी ज्वेलरी उसको वापस कर दी और फिर सी के पास आया, कहता आप मुझे पे करो क्योंकि ए ने पे नहीं किया। तो यहाँ पे सी जो है वो पे नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि उसने उसकी सिक्योरिटी क्यों वापस की हुई। पॉइंट क्लियर है। तो यहाँ पे श्योरिटी जो है लाइबल नहीं होगा। ये video हम यहीं पे ख़त्म कर रहे हैं। video अच्छी लगी video को Like करें, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। जो नेक्स्ट video उसमें हम लोग राइट्स ऑफ श्योरिटी और डिस्चार्ज ऑफ श्योरिटी करेंगे। दोनों ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है और ये जो लेसन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियोस अच्छी लगी तो वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.